बहुत ही बड़ी और शानदार खबर आई है। रेनो triber ने इंडियन मार्केट में धमाल मचा के रख दिया है। किसी को भी उम्मीद नहीं थी, इवन मुझे भी उम्मीद नहीं थी कि ये एडल्ट सेफ्टी में 4 star और चाइल्ड सेफ्टी में 3 star लेकर के आएगी। मैंने जब ये गाड़ी ली थी तो मैं ये मान के चल रहा था कि एटलीस्ट ये 2 star तो लेकर के आएगी ही, लेकिन मेरा भी भरोसा टूट गया और बहुत खुशी की बात है। मुझे बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी। मैंने क्या सोच के ये गाड़ी ली, कैसे लिया ये गाड़ी बिना crash test rating आए हुए, क्या प्लान किया था, आज इस वीडियो में पूरा अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगा, छोटे से में ही, कोई ज़्यादा वीडियो ताकि लंबा ना हो जाए, लेकिन बहुत ही धमाल मचाया है रेनो triber. कई सारे जब एक्सीडेंट वाले वीडियो मैंने भी देखे थे यूट्यूब पे, तो मैं भी बहुत ज़्यादा डाउटफुल था कि पता नहीं गाड़ी क्या है, कितनी सेफ़ है, नहीं है। और देखो बॉस, एक्चुअली क्या होता है ना, जब आप इससे कमज़ोर लेवल की गाड़ियों पे चढ़े हो तो शायद आप उतना नहीं डरते, लेकिन मैं 10 साल से टाटा की गाड़ी यूज़ कर रहा हूँ और टाटा की सेफ्टी और बिल्ड क्वालिटी आप समझते हो कि क्या होती है, कहने की ज़रूरत नहीं है, ऑलरेडी प्रूवन है। मैं शुरू से टाटा से अगर इसे सेफ्टी में कंपेयर कर रहा था तो सेफ्टी का पता नहीं, लेकिन अगर बिल्ड क्वालिटी की बात करूं तो देखो सेफ्टी में कोई गाड़ी कुछ भी स्टार कर सकती है, लेकिन हाँ बिल्ड क्वालिटी एक अलग चीज़ होती है। ये गाड़ी 4 star लेके आई है, उसके बाद भी मैं कह सकता हूँ कि अगर बिना एयरबैग के कोई टाटा की गाड़ी को आप crash test करेंगे और देखेंगे, हो सकता है उसे सेफ्टी में स्टार कम मिले, लेकिन बिल्ड क्वालिटी जो होती है ना वो बहुत लाजवाब होती है। और बिल्ड क्वालिटी तो उतनी है भी नहीं, और ये मैं एक्सपेक्ट भी नहीं करता कि मुझे बिल्ड क्वालिटी टाटा जैसी मिलेगी। अच्छी बात है सेफ्टी में ये 4 star लेकर आई है 2 एयरबैग के साथ, तो बाकी 4 एयरबैग है इसमें, इससे बड़ी खुशी की बात क्या है। आज बहुत ही बढ़िया खुशी वाला न्यूज़ आया है रेनो triber से रिलेटेड, और आप जैसा कि देख रहे हैं कि ये पीछे कवर करके मौसम के कारण रेनो triber हमारी कैंपस में लगी हुई है। एक्चुअली क्या था कि मेरी वन वे रनिंग जो है वो करीब 325 किलोमीटर के आसपास पड़ती है, हाँ वन वे ट्रिप, तो समझ लो अप एंड डाउन उसका डबल हो गया। तो मैं तो सबसे पहले अफोर्डेबल कार ऑल्टो ही सोच रहा था लेने का, लेकिन एक्चुअली क्या था कि जब मैंने वन ट्रिप किया था तो करीब आधे रास्ते आते आते ही मेरे पैरों में नस वस चढ़ने टाइप का प्रॉब्लम आना शुरू हो गया था। तो इसीलिए मैंने फिर ऑल्टो छोड़ा, और जब मैंने उससे अप लेवल की गाड़ी जैसे सेलेरियो या वैगनार जब मैं सोच रहा था, ये था कि एक तो लॉन्ग ट्रिप पे जाना है और मारुति के सर्विस सेंटर अगर हर जगह मिल जाते हैं। दूसरा एक और कारण ये होता है कि कोई भी बाहर के मैकेनिक भी आपकी गाड़ी ईजिली रिपेयर कर देते हैं, इसलिए मारुति पे कुछ ऐसा जोर नहीं था, लेकिन हाँ एक झुकाव था कि गाड़ी कहीं भी बन जाए। मन में तो रेनो triber ही चल रहा था क्योंकि ये एमपीवी है और एमपीवी का ही ज़रूरत भी था, स्पेस ज़्यादा मुझे चाहिए था, हम सभी इंडियंस को स्पेस ज़्यादा पसंद होता है, तो triber मन में था। फिर मैंने जब देखा कि वैगनार का भी करीब मुझे छः करीब पर ही रहा था, तो मैंने सोचा कि फिर तो यही ले लेता हूँ। हाँ, माइलेज को लेकर के थोड़ा सा डाउट था और अभी भी माइलेज को लेकर के डाउट है मन में कि क्या, और अभी मुझे माइलेज सच में बहुत ख़राब मिल रहा है, दस का माइलेज मुझे मिलता है। कि फिर जब triber पे मन गया तो मैंने देखा कि सेफ्टी की बात है, चूँकि पर्सनल यूज़ की बात थी, तो जब सेफ्टी की बात आई, वैगनार को भी दो स्टार मिले हैं और अभी तक triber का कोई सेफ्टी रेटिंग अभी तक आया नहीं था। तो मैं मान के चल रहा था कि triber भी कम से कम दो स्टार तो ले ही आएगी, और यही चूँकि डाउटफुल था मैं कि क्या है, कितनी सेफ़ है नहीं है, अभी तक कोई crash test हुआ नहीं था, इसलिए मैंने top model ही प्रेफर किया क्योंकि इसमें चार एयरबैग आते हैं। लेकिन ये बहुत ही अच्छी न्यूज़ आई है कि एक तो 4 star में आई है दो एयरबैग के साथ, और मेरी गाड़ी में तो ऑलरेडी top model AMT है, तो, तो इसका तो और शायद उससे ज़्यादा अच्छा निकल के आएगा ही। साथ साथ सुनने में एक और चीज़, मैं अभी श्योर नहीं हूँ लेकिन मैं आपको वीडियो में डालूँगा कि जहाँ तक न्यूज़ मिला है कि एक खुशखबरी 4 star के साथ साथ एक दुखखबरी ये है कि कंपनी ने इसके प्राइसेस फिर से इंक्रीज़ कर दिए हैं, जिसकी अभी उतनी ज़रूरत थी नहीं। और इस खुशी में ही आज हम लोग एक के बदले दो लोग साथ में वीडियो बना रहे हैं, आप देख ही रहे हैं, ये छोटे उस्ताद हैं हमारे। ये पिक्चर मैंने रेनो की ऑफिशियल वेबसाइट से लिया है, तो आप देख सकते हैं कि रेनो ने भी अपडेट कर दिया है कि triber को Global NCAP में एडल्ट सेफ्टी में 4 star और चाइल्ड सेफ्टी में 3 star मिले हैं। लेकिन इसके साथ साथ एक बहुत बड़ा चेंज आपको ये देखने को मिलेगा कि प्राइस स्टार्ट एट 5.50 लाख, जो कि पहले 5.20 या 30 लाख ही होता था। तो करीब 20 से 30 हज़ार मेरी समझ से सेफ्टी रेटिंग में आने के बाद प्राइसेस बढ़े हैं। हाँ भाई, बिजनेस है, कंपनी तो प्राइसेस बढ़ाएगी ही, लेकिन मुझे लगता है कि कंपनी को अगर पहले इतने प्राइसेस पे कंपनी बेच रही थी गाड़ी तो शायद उससे तब भी प्रॉफिट हो रहा था। थोड़ा सा लॉकडाउन का टाइम चल रहा है, कस्टमर के बारे में भी कंपनी को सोचना चाहिए, but at the end this is all business. तो खुशखबरी के साथ दुखखबरी यही है कि Global NCAP में triber को जब 4 star मिल गए हैं तो कंपनी ने इसके प्राइसेस बढ़ा दिए हैं, जो कि खुशियों को थोड़ी फीकी तो बस कर ही रही है। अच्छी बात है, सेफ्टी में ये 4 star लेकर आई है दो एयरबैग के साथ, तो बाकी 4 एयरबैग है इसमें, इससे बड़ी खुशी की बात क्या है। और प्राइसेस तो अब आप देख ही रहे हैं कितना बढ़ गया है। होप कि आगे भी triber अच्छा परफॉर्म करती रहे, रेनो अच्छा काम करती रहे। सबसे बड़ी बात है कि गाड़ी तो अच्छी बहुत सारी कंपनियां बना देती हैं इंडिया में और लेके आ भी जाती हैं, लेकिन उनके फ्लॉप होने का एक बहुत बड़ा कारण होता है कि वो आफ्टर सेल सर्विसेज अच्छी नहीं दे पाती हैं। रेनो के साथ अभी तक मुझे कोई शिकायत मिला नहीं है, उसका एक कारण ये भी है कि शायद मेरी फर्स्ट ही सर्विस हुई है मेरी गाड़ी की अभी तक। देखते हैं आगे फ्यूचर में क्या कैसे रहता है। और बाकी आप वीडियो में फरमाइश कीजिए टॉपिक, क्या आज वीडियो पे आप चाहते हैं, किस टॉपिक पे आप वीडियो चाहते हैं, मैं वीडियो बनाता रहूँगा, अपडेट आपको रेगुलर देता रहूँगा। आप जुड़े रहिए, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। Thanks for watching.